Hello friends, Anjali food lab में आप सबका फिर से स्वागत है। आज हम बनाएंगे ब्लूबेरी केक। मेरे घर में जो पास वाले आंटी है ना, मुझे आकर बोला कि उन्हें दो घंटे में ब्लूबेरी केक चाहिए, तो मैंने हाँ कर दी। मैं मना नहीं करती हूँ कोई भी कस्टमर को। अगर मेरी कोई अर्जेंट काम हो या तबीयत उतना ज़्यादा ख़राब हो तब भी मैं मना करती हूँ, नहीं तो मैं मना नहीं करती। मैं फटाफट से जाकर प्रीमिक्स में दो बूंद ब्लू कलर डाल के मैंने स्पंज बना दिया। इतना जल्दी था कि मैंने स्पंज को गर्म था तभी मैं डिमोल्ड करने की कोशिश कर रही थी केक टिन से और वो टूट गया। जिसका डर था वही हुआ। चलो कोई बात नहीं, अगर आपके द्वारा भी वैसा होता है ना, स्पंज को निकालते टाइम अगर आपका भी कोई हिस्सा टूट जाता है तो आप हमेशा केक में उसे बीच लेयर में रखिए। इससे शेप और टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। उसे अच्छे से सोक कीजिए। मैं यहाँ पे ब्लूबेरी क्रश पानी में डालकर सोक की हूँ, ना कि चीनी पानी से। इससे केक का स्वाद और ज़्यादा बढ़ता है। आप जिस भी फ्लेवर का केक बना रहे हो उसी फ्लेवर का क्रश थोड़ा पानी में डाल के उसे सोक कीजिए, नहीं तो इमल्शन है तो इमल्शन डाल के सोक कीजिए, इससे अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से पानी में सोक कीजिए। आपको लगता होगा कि ज़्यादा पानी सोकिंग करने से स्पंज गीला गीला हो जाएगा, केक एकदम गीला गीला हो जाएगा, ऐसा कोई बात नहीं है। वो फ्रीज़ में रखने से ना उसका मॉइस्चर लेवल और इंक्रीज़ होता है, वो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। फिर मैंने सभी लेयर में अच्छे से सोक करके क्रीम लगा के फिर ब्लूबेरी क्रश ऐड करके अच्छे से केक को फिनिशिंग कर रही हूँ। आप ब्लूबेरी क्रश थोड़ा ज़्यादा डालिए, मैं इस पर ज़्यादा डाली हूँ। एक्चुअली केक का टेस्ट उन्हीं क्रश की वजह से ही आता है और क्रीम तो हमारे फ्रेश है ही और स्पॉन्ज तो एकदम मस्त स्पंजी बढ़िया बना हुआ है। अगर आपको उसकी रेसिपी भी चाहिए, मैं कैसे स्पंज बनाती हूँ, कैसे कलरिंग स्पंज बनाती हूँ, आप मुझे नीचे ढेर सारा कमेंट कीजिए, मैं आपके साथ वो भी शेयर करूँगी। फिर मैं एक स्क्रैपर के मदद से केक को अच्छे से साइड से क्लीन करते जा रही हूँ। आप भी वैसा ही कीजिएगा। आज इतना हड़बड़ी था कि मेरे से जो डिज़ाइन बना मैं तो उससे बिल्कुल खुश नहीं हूँ। मतलब मैं जो डिज़ाइन सोची थी उससे अलग ही मैं बनाई हूँ। हालांकि कलर कॉम्बिनेशन वो आंटी ने मुझे बोला था कि इन दो कलर कॉम्बिनेशन में चाहिए, तो डिज़ाइन तो मुझे पसंद नहीं आया। आपको अगर अच्छी लगी तो आप नीचे कमेंट कीजिएगा आपको कैसी लगी डिज़ाइन। आप वीडियो लास्ट तक देखिए, आपको पता चल जाएगा डिज़ाइन कैसा है। फिर एक कॉम के मदद से मैं साइड से डिज़ाइन बना रही हूँ। मैं ऊपर में भी ऐसे डिज़ाइन बना दूँगी। ये जो केक बोर्ड में क्रीम लगा हुआ है ना, हम बाद में इसे साफ़ कर लेंगे गीले कपड़े से। अच्छे से केक को फिनिशिंग कीजिए। आज तो बाप रे बाप बहुत ही जल्दी जल्दी मैं ये केक बना रही हूँ, क्योंकि दो घंटे में बनाना है, दो घंटे में स्पंज भी बनाना है, वो ठंडा हो तभी डिमोल्ड करना है, फिर उसे आइसिंग करना है, फ्रिज में सेट होने के लिए रखना भी है, फिर उसे डेकोर करके फ्रिज में सेट होने के लिए रखना भी है।
फिर मैंने नोज़ल लेकर वो जो हम रोज़ बनाते हैं ना जिस वाले नोज़ल से, उसी नोज़ल से मैंने ये डिज़ाइन बनाई है नीचे। फिर वो जो मोदक वाला नोज़ल होता है छोटा वाला, उसी मोदक नोज़ल से मैं ऐसे मोदक जैसा डिज़ाइन बना रही हूँ। वो आंटी ने बोला थी कि उन्हें स्लाइट जैसा इंडिगो ब्लू होता है ना, उसी कलर में cake चाहिए और स्लाइट पिंकिश टाइप रहेगा। तो चलिए बनाते हैं। फिर ये तो मैंने डिज़ाइन बना लिया। फिर ऊपर में भी मैं वैसा ठीक ही डिज़ाइन बनाऊंगी। आज ना मैं डिज़ाइन बना रही थी, फिर हटा रही थी, फिर डिज़ाइन बना रही थी, जैसे तैसे करके मैं ये cake कंप्लीट कर ली। डिज़ाइन में कोई भी गड़बड़ हो सकती है, लेकिन मेरा जो cake जो भी खाता है ना वो दूसरा ऑर्डर देता ही देता है, क्योंकि मेरे जो cake की वो फ्रेशनेस है वो बहुत ही अच्छा है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। जो भी cake देते हैं वो बहुत ही रिव्यू अच्छा देते हैं, टेस्ट में एकदम फर्स्ट क्लास है। आपको अगर चाहिए तो मैं स्पंज कैसे बनाती हूँ उसका फुल वीडियो भी मैं अपलोड ज़रूर करूँगी, आपका अगर अच्छे से ढेर सारा कमेंट आएगा तो भी। फिर मैं इसे डिज़ाइन बना ली। आप हमेशा ट्राई करना कि cake में जो आइसिंग करते टाइम बहुत ही फिनिशिंग से ये करे। मैं भी अभी सीख ही रही हूँ, मैं सीख ही रही हूँ और ऑर्डर लेती जा रही हूँ। मुझे वीडियो भी तो अपलोड करना है आप लोगों के लिए डेली। ये देखिए ऊपर में रशियन नोज़ल से कुछ फ्लावर बना रही थी, फिर घटा के फिर एक डिज़ाइन बना ली। मुझे तो डिज़ाइन इतना पसंद नहीं आया, लेकिन कस्टमर को डिज़ाइन पसंद आया, लेकिन वो टेस्ट में एकदम बहुत खुश है मेरे से। आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, नहीं भी अच्छी लगी तब भी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे यूट्यूब फैमिली में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।